हेलो बच्चों, नमस्कार। मैं Mannu Rathee, आप देख रहे हैं Mannu Rathee यूट्यूब चैनल। आज हम जानकारी देंगे मध्य प्रदेश भोज ओपन यूनिवर्सिटी, जिसको यूजीसी से मान्यता प्राप्त है और नैक की ए ग्रेड रीडिंग जो है, ग्रेडिंग इसको मिली हुई है, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि पाठ्यक्रम सत्र 2023 से 25 के लिए आपके बीएड जो कि आपका ऑनलाइन डिस्टेंस मोड से है, उसके 1000 स्वीकृत पद के लिए जो 1000 सीट्स हैं, जो कि आप बीएड डिस्टेंस है जिसके न्यूनतम दो वर्ष है और अधिकतम आप पाँच वर्ष में कर सकते हैं। अब इसकी एलिजिबिलिटी क्या है? जिसने आपका ग्रेजुएशन या पीजी में या इसे इक्विवेलेंट परीक्षा में 50 परसेंट मार्क्स ले रखे हों, ठीक है। इंजीनियरिंग या उसके इक्विवेलेंट है तो भाई उसके लिए 55 परसेंट मार्क्स की अनिवार्यता है। पहला पॉइंट ये। दूसरा ये है कि प्रारंभिक शिक्षा में, प्राइमरी एजुकेशन में प्रशिक्षित जो है इन सर्विस टीचर जो पढ़ा रहे हैं, यथा डीएलएड कर रखा हो, डीएड कर रखा हो, बीटीआई कर रखा हो, बीटीसी कर रखा हो, डीपीई रेगुलर मोड यानी फेस टू फेस मोड से रोज़ क्लास जाके लगाते थे वो कर रखा हो, तो एनआईओएस डीएलएड वाला नहीं आवेदन कर पाएगा, चाहे वो एनआईओएस डीएलएड हो, ग्रेजुएशन हो, तो वो नहीं कर पाएगा क्योंकि उसका फेस टू फेस मोड में जो है ये वाला सेकंड पॉइंट नहीं है। वे अभ्यर्थी जिन्होंने एनसीटी द्वारा मान्यता प्राप्त फेस टू फेस मोड से अध्यापक शिक्षा का कोई कार्यक्रम पूर्ण कर रखा है। विशेष बात यह है कि दूरस्थ पद्धति से पूर्ण किए गए जो हमारे एनसीटी के जो कोर्स हैं, जैसे मैंने एनआईओएस डीएलएड बोला, वो ये नहीं कर पाएंगे ओपन से यहाँ से बीएड, ठीक है। ये बात यहाँ पे हो गई भाई। दूसरी बात यह है कि आपका यहाँ पे जो एससी, एसटी और ओबीसी है, उनका जो आरक्षण है वो सक्षम अधिकारी द्वारा प्रमाण पत्र प्रस्तुत करके मध्य प्रदेश शासन के जो नियम अनुसार है वैसे होगा। बीएड की फीस जो है वो तीस हज़ार रुपये है, ये आपको बता दिया गया है। और शुल्क की राशि जो है, जब आपकी काउंसलिंग होगी उस समय आपको ऑनलाइन तरीके से जो है आपको MP Bhoj open university Bhopal को देनी होगी, ठीक है। और एक बार फीस जमा करवाने के बाद फीस वापस नहीं होगी, ये भी लिख रखा है। अब आवेदन कैसे करना है? एमपी ऑनलाइन की वेबसाइट पर जाना है, M P B O U dot M P online dot G O V dot in. अब आठ सौ रुपये जो है वो आपकी रजिस्ट्रेशन फ़ीस है, ठीक है। प्रवेश परीक्षा शुल्क और पोर्टल फीस पचास रुपये है, जो कि वापस नहीं होगी।
जमा कर सकते हैं आप 18 जनवरी 2024 से आपके 18 फरवरी 2024 तक ये फॉर्म खुले हुए हैं जिसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। ये मैं आपको आवेदन वाला दोनों का बता रही हूँ, डीएलएड का और बीएड का, कि ये लास्ट डेट रहेंगी, ठीक है। डीएलएड की भी एक बार आपको पात्रता समझा देती हूँ, ठीक है। यहाँ से डिस्टेंस से आपका डीएलएड भी होता है। अब ये देखिए यहाँ पे डीएलएड ऑनलाइन डिस्टेंस मोड के लिए 500 सीटें हैं, न्यूनतम दो वर्ष अधिकतम पाँच वर्ष में आप इसे कर सकते हैं। हायर सेकेंडरी टेन प्लस टू या इसके इक्विवेलेंट आपने कोई परीक्षा कर रखी हो मान्यता प्राप्त बोर्ड से और आपके पचास परसेंट मार्क्स हों, यहाँ तक तो सारी बातें क्लियर हैं। दूसरा ये है, बड़ा कंफ्यूजिंग सा है ये, देखिए आपकी उपयुक्त अर्हताकारी परीक्षा उत्तीर्ण करने के पश्चात, ठीक है, आपने ये परीक्षा जो है आपने पास कर दी, किसी भी मान्यता प्राप्त शासकीय अशासकीय विद्यालय में नियमित शिक्षक होने का कम से कम दो वर्ष का शिक्षण अनुभव सहित किसी स्कूल में वर्तमान में आप नियमित शिक्षक के रूप में कार्यरत कर रहे हो, उसका प्रमाण पत्र भी जमा करवाना पड़ेगा जो डीईओ या बीओ या फिर जो प्रिंसिपल है वो अटेस्ट करेगा। तो ये इन्होंने क्या कहा, देखिए एक तरफ तो कह रहा है कि ट्वेल्थ के बाद डीएलएड ट्वेल्थ के बाद हो रहा है या ठीक है। अब यहाँ पर कह रहे हैं कि आपका जो है, आप जो है किसी उत्तीर्ण करने के पश्चात आप किसी मान्यता प्राप्त शासकीय अशासकीय विद्यालय में नियमित शिक्षक होने का, आप नियमित टीचर हैं और दो साल का अपना एक्सपीरियंस शो करेंगे जो कि डीओ बीओ द्वारा हो, ठीक है, और लिख रहे हैं अतिथि शिक्षक का अनुभव हम नहीं मानेंगे। तो अल्टीमेटली कौन बच गया, एनटीटी वाले बच गए जो लगे हुए हैं, ठीक है, और वो डीएलएड करना चाहते हैं तो, तो वही तो यहाँ पर रह गए कि जो वो कर पाएंगे, ठीक है। और साथ के साथ अगर हम बात करें कि हमारी जो है डीएलएड की जो है वो फीस कितनी है ऑनलाइन डिस्टेंस मोड वाले की, ठीक है। बाकी डीएलएड ओडीएल से करने का मैं आपको ज़्यादा सुझाव नहीं दूंगी, वो बहुत ज़्यादा मानी नहीं जाती है तो बचेगा, ठीक है। तो उन्नीस दो सौ है, ठीक, क्योंकि एन आई ओ एस वाले का भी पंगा पड़ा हुआ है, वो अट्ठारह महीने की थी, खैर ये दो साल की है, मगर डीएलएड रेगुलर ही करें तो ज़्यादा बेटर है, ठीक है, ये मेरा सुझाव है आपको। और प्रवेश परीक्षा जो है वो आपकी सौ अंक में अर्जित प्राप्त अंक, जिसमें सामान्य ज्ञान, मानसिक योग्यता, शैक्षिक अभिरुचि, सामान्य हिंदी बोध पर आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके लिए देखिए Mannu Rathee यूट्यूब चैनल पर आपकी मैंने इग्नू बीएड की मैराथन्स कराई थी, उसमें ये सारी मैराथन्स भी हैं आपकी, अभी अभी कराई हैं जनवरी में 2024 में, तो ये सारी आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे हेल्प हो जाएगी, आपकी तैयारी हो जाएगी, आप उनको देख सकते हैं, ठीक है। और कंप्यूटर बेस्ड आपका टेस्ट होगा विदाउट आइसोलेशन, और जो इन्होंने सेंटर अलॉट किए हैं वहाँ पर होगा, ठीक। और एक महीने पहले एमपी ऑनलाइन पर मॉक टेस्ट की लिंक अवेलेबल हो जाएगी, आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है।
परीक्षा परिणाम घोषित के उपरांत जो है काउंसलिंग के लिए ऑनलाइन पंजीकरण कराना होगा, ऑनलाइन आपको रजिस्ट्रेशन। अध्ययन केंद्रों पर आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे, उसके बाद ऑनलाइन काउंसलिंग के माध्यम से आपको अध्ययन केंद्र आवंटित कर दिए जाएंगे। स्टडी सेंटर एक बार अलॉट करने के बाद ये कह रहे हैं कि हम चेंज नहीं करेंगे। संपर्क कार्यक्रम, ठीक है, यानी कि जो बाद में आपका होता है वर्कशॉप्स, वो आपकी मध्य प्रदेश में स्थित विभिन्न अध्ययन केंद्रों पर मई जून में कराई जाएगी। बीएड डीएलएड ऑनलाइन प्रवेश परीक्षा की जानकारी एमपी ऑनलाइन के माध्यम से प्रवेश पत्र डाउनलोड करने पर परीक्षा के तीन दिन पहले आपको एडमिट कार्ड और सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। सामान्यतः परीक्षा हेतु प्रथम वरीयता का शहर ही आवंटित किया जाता है, मगर अगर वहाँ पे सीट अवेलेबल नहीं है तो आपको दूसरे वाला दे देंगे या वो भर गई है तो। परीक्षा में कोई हमारा रीवैल्यूएशन का इन्होंने कहा है कि हम नहीं करेंगे, और एक बार आपको स्टडी सेंटर दे दिया तो वो हम चेंज नहीं करेंगे, ये चीज़ इन्होंने यहाँ पे बताई है, ठीक है। और यहाँ पर एक और हम बात करें कि आपका दिनांक 18 जनवरी 2024 से 18 फरवरी 2024 तक, और अगर आप लेट फीस तीन सौ रुपये भरेंगे तो उनतीस फरवरी 2024 तक आप जो है ये आवेदन कर सकते हैं। तो ये है जानकारी। जो डिस्टेंस से लगे हुए टीचर हैं और वो मध्य प्रदेश के हैं तो वो ज़रूर MP bhoj open university से जो है बीएड कर सकते हैं, अगर वो DElEd face to face mode से किया है और ग्रेजुएट हैं तो अपनी क्वालिफिकेशन बढ़ाना चाहते हैं और जो है टीजीटी के पद पर जाना चाहते हैं तो उनके लिए ये बढ़िया रहेगा। अन्य राज्य वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, मगर स्टडी सेंटर आपको वहाँ के मिलेंगे तो आप देख लीजिएगा अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये थी जानकारी। जानकारी अच्छी लगी हो तो Mannu Rathee यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.